हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज मैं फिर आ गई हूँ एक मज़ेदार सी रेसिपी लेके। तो आज हम बनाने वाले हैं आम का खट्टा मीठा अचार। तो आज जो हम अचार बनाने वाले हैं, आप उसे अचार की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और चाहें तो आप उसे जैम की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो इधर मैंने लिया है पाँच कच्चे आम। आपको जिस क्वांटिटी के हिसाब से बनाना हो आप उतना ही लीजिएगा। फिर ना मैंने इसे छील लिया। छील लेने के बाद ना हम इसे करेंगे ग्रेट। तो ग्रेट करने के लिए जो सबसे मोटा वाला जो पार्ट है ना, मैं उससे ग्रेट कर रही हूँ, क्योंकि जिससे ना ग्रेट करने के बाद ये इस तरीके का ग्रेड हो, ना इससे मोटा ग्रेट करना है ना इससे पतला। अब इसी सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए मैं सारे आम को ग्रेट कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारे आम को ग्रेट कर लिए। अब हम ना इसके आगे के प्रोसेस शुरू करते हैं। तो मैंने ना कढ़ाई में डाल दिया आम बिना ऑयल वगैरह डाले। फिर ना मैं डालूँगी इसमें चीनी। आम जितना खट्टा होगा ना उतना ही चीनी डालिएगा, ना उससे ज़्यादा, क्योंकि आप पहले आम को देख लीजिएगा कितना खट्टा है, फिर उस हिसाब से चीनी डालिएगा। फिर ना मैं चीनी के साथ ना आम को अच्छी तरीके से मिक्स करके ना पकने दूंगी। अब ना मैं चीनी के साथ आम को तब तक पकाऊंगी जब तक कि चीनी पिघल ना जाए। तो ये देखिए थोड़ी देर पकाने के बाद ना चीनी अच्छी तरीके से पिघल गया है और इसका कलर थोड़ा सा चेंज भी हो गया है। अब हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसका कलर और थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए और थोड़ी देर पकाने के बाद इसका कलर थोड़ा और चेंज हो गया। अब मैं डाल दे रही हूँ इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ही डालिएगा, नहीं तो आप नहीं भी डाल सकते हैं। फिर डालूंगी इसमें थोड़ा सा नमक। नमक की क्वांटिटी कम रखिएगा। फिर ना अच्छी तरीके से उसके साथ ना मिक्स कर लीजिएगा। लाल मिर्च और नमक डाल के भी मैं इसको कम से कम पाँच मिनट तक मीडियम आंच में पकाऊंगी। अब जब तक वो पक रहा है तब तक हम ना एक मसाला रेडी कर लेते हैं। तो मैंने क्या किया, इधर ले लिया एक पैन। पैन सूखा पैन है, ठीक है, और उसको पैन को ना थोड़ा सा गर्म करके मैंने इसमें डाला पाँच फोड़न। पाँच फोड़न में होता है सौंफ, कालिंजी, जीरा, मेथी और सरसों। सरसों की जगह आप अजवाइन भी यूज़ कर सकते हैं। फिर डाल दिया मैंने इसमें सूखे लाल मिर्च। आप चाहें तो सूखे लाल मिर्च अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन मेरी एक एडवाइस रहेगी कि आप सूखे लाल मिर्च ज़रूर डालिएगा, क्योंकि अगर आप सूखे लाल मिर्च यूज़ करते हैं ना तो उसमें एक तीखा, खट्टा और एक मीठापन आता। अब मैं सारे मसालों को ड्राई रोस्ट कर लूँगी। तो अब ना हम इस मसाले को ना एक पाउडर बना लेंगे, ठीक है। तो मैंने यूज़ किया है चकला और बेलन। मसाला बनाते बनाते हमारा ये भी पक गया। मैं इससे ज़्यादा और पतला नहीं रखूँगी, आप चाहें तो इससे पतला और रख सकते हैं। अब मैं क्या करूँगी ना, निकाल लूँगी इसे एक बाउल में, उसके ऊपर से स्प्रेड कर दूँगी जो मसाला हमने बना के रखा था पाँच फोड़न और लाल मिर्ची से। और फिर ना उसको अच्छी तरीके से ना अचार के साथ मिक्स कर लूँगी, ठीक है। और मैंने देखा ज़्यादा ना गाढ़ा रखा है ना ज़्यादा पतला। और मैंने ना टोटल एक किलो चीनी यूज़ किया है। इतना सा बनाने में मेरे को एक किलो चीनी लग गया, क्योंकि हमारा जो आम था वो थोड़ा खट्टे थे।
तो अब ना मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी एक जार पर और रख दूँगी इसे फ्रिज पर, क्योंकि फ्रिज पे रखने से ना आप इसे कम से कम छः महीने और कभी-कभी तो एक साल भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें गीला चम्मच का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत करिएगा। तो बस रेडी हमारी आज की रेसिपी। और ये रेसिपी ना आप इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं, आप इसे रोटी के साथ खा सकते हैं, आप इसे ब्रेड में जैम की तरह यूज़ करके भी खा सकते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि डेली मैं अलग-अलग तरीके की रेसिपीज़ लाती हूँ। तो आपको जैसे रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मैं फिर मिलूँगी आपको, तब तक के लिए बाय बाय।